हाई अब्रीबाई वेलकम टो आरकेश्टडी आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं HTML के बारे में HTML का basic जो है concept हमने clear कर लिया है जैसे की हमारा HTML क्या होता है HTML का हम लोग use क्यों करते हैं साथ सी साथ HTML के tag कितने प्रकार के होते हैं और HTML के attributes कौन-कौन से होते हैं जो HTML के अंदर use किया जाते हैं यह सारी चीज़े हमने बात कर लिये हैं लगबग अब हमारा main हमने बताये तो आप है कि अगर basic आप concept clear कर लेते हैं तो आप practical करने के लिए तयार हो जाते हूं तो आज की इस वीडियो में हम लोग practical करके देखेंगे और साथ ही साथ किस तरह से हमारे HTML में यह सारे attributes जो है tag किस तरह से use होते हैं और हमारे page में किस तरह से दिखते हैं वो सारा program करके देखेंगे और सबसे पहले हम लोग ये भी देखेंगे कि किस तरह से हम कौन सा एप इंस्टॉल करें अपनी लेप्टॉव के अंदर ठीक है जिससे की हमारा HTML उसमें चल जाए तो वो सारा का सारा हम लोग basic चीज देखेंगे एक दो important चीज और है जैसे की आपका HTML जो है वो basic से लेकर और pro label तक आपका practical कराया जाएगा जिसमें की आप पहुत important चीज बताई जाएगी और सारा लगबग आपको एक advanced जितना HTML आना चाहिए वो सारी चीज इसमें कबर हो जाएगी और आप अच्छे से एक page को design करना सीख जाएगे साथी साथ आप जब interview में जाते हैं ठीक है तो interview में आप सभी लोग को HTML से जितने भी question पूछे जाते हैं वो सारे आप बता सकते हैं साथी साथ अपने resume के अंदर डाल सकते हैं और आपका company में जब job लग रही होगी जब placement time में आपका अच्छा खासा इसमें mark बन सकता है तो चली आज की class को सुरुआत करते हैं HTML को जिसमें level 1 से लेकर यानि basic level से लेकर advanced level pro level तक हम पूरे HTML को पढ़ रहे होंगे तो अगर आप वो student है जिनको बिलकुल भी coding, programming, development नहीं आती है तो इस video के अंदर आप वो चीजें सीख जाएंगे code कैसे करना होता है, HTML की web development में importance क्या होती है, HTML को actually use कैसे करते है website बनाने की आपकी journey की बहुत अच्छी शुरुआत यहाँ पर हो रही होगी साथ के साथ इस video को हमने चार levels में divide किया और चारो level को complete करने के बाद आप एक pro programmer बन जाएंगे HTML में साथ के साथ इस video के अंदर हमने दो major project ideas आपको दिये हैं उनको कैसे build करना है वो भी आपको सिखाया है तो आप अपने resume के अंदर डालने के लिए कुछ यहाँ से लेकर जा रहे होंगे इसके साथ programming के साथ साथ जो भी codes हमने लिखे होंगे या जो भी notes हमारे बने होंगे वो सारे की सारी चीजें description box में available होंगी जिनको आप कभी भी अपनी revision के लिए use कर सकते हैं अब इस video को देखने के लिए हमें दो basic चीजों की ज़रूरत है वह एक laptop और साथ के साथ बहुत सारा excitement जो भी चीज आपको पसंद आए जो भी चीज मैने बोली हो वीडियो के अंदर उसको मुझे नीचे कॉमेंट करके बताना और अगर ऐसी कोई चीज है जो आपको लगता है कि मुझे आगे की वीडियो में अडिशनली कवर करनी चाहिए उसके बारे में आप मुझे नीचे बरता सकते हैं अधियर का इस्तमाल करेंगे अदिशने माजन कर सकते हैं कि वह एक नोट बुक की तरह हैं ऑने न्ट बुक कि अंदर हम डिफेरेंट दिफरिंट चीज इंपके लिखा करें यूंगे जब भी लिख थे तो यह कोड लिख दिए तो इसके लिए कोड लिए हैं इसके साथ है अब HTML का code वैसे तो आपने स्कूल में अगर कभी HTML पढ़ा होगा तो आप देख रहे होंगे कि नोट पैड में भी लिख सकते हैं यानि आपके computer system में जो नोट पैड की files बनती हैं .txt से फाइल बनती हैं उनकी जगे आप .html वाली फाइल बना कर भी HTML लिख सकते हैं पर code editor जो है हमें काफी सारी external functionality देगा साथ के साथ शुरुआत से हम आपका वो environment प्रिपेर करा देंगे कि आगे जाकर अगर आपको projects करने जिन projects को में इस वीडियो में डिसक्स कर रहे होंगे या फिर आपको खुद का अपना कुछ बिल्ड करना है आगे जाके एक website बिल्ड करनी है और जादा software systems बनाने तो वो आपके लिए बनाना पहले से असान हो जाएगा क्योंकि पहले से ही सबसे जो seamless process वाली चीज होती है सबसे efficiency वाली चीज उनको हम यूज करवा देंगे अब VS Code Microsoft की तरफ से freely available है तो इसको कोई भी जाकर इस्तमाल कर सकता है तो सबसे पहले इसको डाउनलोड करने के लिए हम सर्च करेंगे इंटरनेट पर डाउनलोड VS Code तो यह फर्स्ट जो लिंक काएगा इस पर हमें चले जाना है यहां पर साइट भी में बता देती हूं code.visualstudio.com slash download अब इसमें काफी सारे option आगे हैं अब आप Windows मशीन पर है Windows 7, 8, 10, 11 पर तो यहां पर आप अपने इसको आप यहां पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप Linux पर हैं तो उसके हिसाब से आप डाउनलोड कर सकते हैं अब जब भी आप Windows के लिए डाउनलोड करेंगे तो बीच में काफी साने ना हमें क्या करना है इन सारे के सारे चेक बॉक्स को टिक कर देना है जैसे ही टिक करेंगे हमारा विज्वल स्टुडियो कोड पूरी तरह इंस्टॉल हो जाएगा और इसको अब हम फर्स ताइम खोल सकते हैं तो अगर वेबसाइट के फ्रंटें की बात करें तो उसके तीन पा है यह हमें कोई पारग्राफ लिखना है अपने पेज के ऊपर तो वह कहां पर प्लेज़ होना चाहिए जिसे इस वेबसाइट के अंदर एच्टीमल ने बताया है कि डाउनलोड विज्वल स्टुडियो कोड उपर लिखा होना चाहिए उसके नीचे यह सारी चीजे लिकी हो नीचे हमारे पास लांगविज आनी चाहिए उपर गूगल का यह इमेज आना चाहिए यह सारी की सारी चीजें अच्टीमल ने बताई है कि यह कहां कहां होनी चाहिए तो एक तरीके से एक चर्ट्रक्शर या लेयाउट दे रहता है एक घर को इमाजन करिए घर के अंदर जो स्केंट कमरें के अंदर क्या चीज़ें होंगी यह सारा का सारा रॉपार्ट है वह स tras DeKal तो इस प्रंटेंट का CSS, CSS क्या करते हैं, उस घर के अंदर दिवारों का कलर क्या होगा, बटन का शेप क्या होगा, साइज क्या होगा, बटन का क्या कलर होगा, या फिर फ्लोर पर अमने कार्पिट बिचा है नहीं बिचा है, वो सारी चीजें कंट्रोल करता है, यानि style वाली, CSS का मतलब होता है, cascading, style, sheets, ये वो code का पार्ट होता है, जो define करता है कि आपका जो web page है, उसका style क्या होना चाहिए, जैसे VS code वाली site पर अगर जाएं, तो यहाँ पर ये सारे का सारे जो text लिखा, इसका font क्या होने वाला है, इसका font size क्या होने वाला है, ये सारी चीजें जो ह जावास्क्रिप्ट, जावास्क्रिप्ट क्या करता है, फंक्शनालिटी डिपाइन करता है, जैसे आपने घर बना लिया, structure बना लिया, उसके अंदर कमरे आ गए, उसके अंदर light है, उसके अंदर fan है, फिर आपने ये भी डाल दिया क्यों का color क्या होगा, अब फैन का जब बटन दबाएंगे, तो हमारा पंखा चलना चाहिए, हमारी light जो है on, off होनी चाहिए, ये सारी जो फंक्शनालिटी है, जो अंदर का logic है, वो कौन लेकर आता है, वो लेकर आता है, एक website के अंदर जावास्क्रिप्ट, तो इस बटन पर क्लिक करने के बाद, मेरे ले कुछ च लेवल 3 एंद लेवल प्रो, लेवल प्रो करने के बाद, आप अलमुस्ट, मतलब 100 से भी उपर परसेंटेज वाली वो सारी चीजें, एक बार देख रहे होंगे, सीख रहे होंगे, जो किसी भी website को बनाने के लिए, जितनी HTML आपको आनी चाहिए, अब सबसे पहले बात करते है कि HTML stands for Hypertext Markup Language, यानी यह कैसी language है, जो किसी भी website का markup बताती है, structure बताती है, layout बताती है, HTML is the code that is used to structure a webpage and its content, मिलब किसी भी website पर अगर आपको कोई भी content डालना है, और कौन सा content आपको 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 नीचे नीचे आपको सब डिफाइन करने, तो आप HTML का इस्तेमाल कर रहे ह या तो आप view page source करें, view page source करके क्या होगा, इस पूरी की पूरी website पे, जो HTML का कोड लिखा हुआ है, वो सारा का सारा हमारे पास आजाएगा, यह सारा का सारा जो code है इस website का HTML का कोड है, तो actual में जो web pages होते हैं, websites होते हैं, वो में दिखने में तो बहुत सुन्दर से लगने है पर उनके जो पीछे का कोड है, वो कोड अक्चली उस सुन्दरता में convert हो रहा होता है, और वो कोड कुछ ऐसा दिखता है, और कुछ ऐसा ही कोड हम इस पूरी विडियो के अंदर लिखने वाले हैं, अब अगर आपको किसी भी website का internal code देखना हो, तो उसके लिए simply क्या करना ह है, राइट क्लिक करना है, और व्यू पेज सोर्स पे जाना है, तो यह Google.com का पूरा-का पूरा जो HTML code है, वो आपके लिए खुल कर आ जाएगा, अब जब आप इस code को कॉपी करेंगे, तो आप सोच सकते हैं कि हाँ, इस code को कॉपी करके तो मैं पूरी website रीक्रेट कर लेता ह है, पर वो सारी चीजें extra है, अभी के लिए हमें समझना है, व्यू पेज सोर्स करके, हम किसी भी वेब पेज का, जो है HTML code देख सकते हैं, तो राइट क्लिक करके, हम इंस्पेक्ट करके, इस code को और थोड़े से clean format में देख सकते हैं, प्लस, यह जो arrow बाटन उपर screen पर आता ह है, उससे हम देख सकते हैं, कि कितना part कॉन से हमारे हिस्से को दिया गया है, जैसे यह जो image है, यह website का इतना डबा लेती है, यह जो download वाला button है, यह इतना element होता है HTML का यह वाला जो बाटन है यह arrow बाटन इतना सा पार्ट ले रहा है डाउनलोड बाटन उसके बाद जो पूरा को पूरा बड़े वाला बाटन है उसके अंदर हमारे दो तिन आप लेवल्स देख रहे होंगे कि बाहर वाला लेवल के उसके अंदर एक और लेवल का में दबा देख रहे है उसके अंदर एक और दबा देख रहा है तो यह सारी जो यह website का page है यह हमारे iPhone 12 Pro पर कईसा दिखेगा कुछ ऐसा दिखेगा हम वो भी देख सकते हैं अगर मान लीजे हमारे पास है Galaxy Fold तो उस पर कैसा दिखेगा उस पर यह search ऐसा दिख रहा होगा अगर हमारे पास iPad Air है तो उस पर यह page कुछ ऐसा धिख रहा होगा तो डिवाइसे पर कैसा दिखेंगे तो ऊपर जाकर डाइमेंशन में जाना है यहां से डिवाइस फिर डाइमेंशन और उसके बाद आपके कुछ बाइड डिवाइसे आ रहे होंगे उनको देखकर आप चेक कर सकते हैं जब भी कोई अच्छी से सुंदर सी वेबसाइट जिसके ब वेबसाइट के ऊपर पूरा का एक डबब डिजाइन हो एक ऐक ऐकं होरा है हिमेज हो रही है एक बटन हो यह सारी की सारी चीजें ही एच्टीमल टैग्स की मदद से बनाइ जाते हैं एच्टीमल चंपनेंट हो जिसको लिए हम तर्ट टाइम जो है वो अगले गर सकते हैं का सबसे पहले क्या करेंगे अपनी फॉर्स्ट फाइल क्रिएट करेंगे HTML के अंदर तो उसके लिए हम अपने डाउनलोड़ेड विजुल स्टुडियो कोड पर जाना चाहते है अब मेरा विजुल स्टुडियो थोड़ी कुछ चीजों से भरा हुआ हो सकता है आपके पास इतनी अधी फ्रूट को खोलने के बादby इसम्में एक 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 चेंशन इंसτιंचन करनी यहां आउन घ्सके आउनितैंशन अब जा सकते अर एक चेंशन हमें यहां फाइल वाले ओप्शन में जाएंगे एक फोल्डर हमने बनाई लिया था html तुटोरियल जिसको हमने खोला हुआ एक नई फाइल बनाएंगे इस नई फाइल को नाम देंगे इंडेक्स.html और यह इंडेक्स.html हमारे लिए खुलकर आ गई है अब यह जो फाइल हम अल्रेडी डिसकस कर चुके हैं कि आप नोट पैड के ऊपर बना सकते हैं पर यहां पर अभी में दिखाऊंगी कि क्या-क्या हमें फंक्शनालिटीज मिल जाती हैं जिसकी वज़े से व इंडेक्स.html जो है वो भी लिख सकते हैं पर यूज़ली जो मोस्ट पॉपिलर है वो .html है क्योंकि वो अपडेटर जो वर्जन है एक्सेंशन का जिसे टेक्स्ट फाइल को हम .txt से करते हैं पाइथन की फाइल को .py से करते हैं वैसे यहां पर HTML फाइल को .html से हमें खतम क सब्सक्राइब करते हैं उसको शुरुआत में एक होम पेज चाहिए होता है जब भी आप किसी वेबसाइट को खोलते हैं उस वेबसाइट का सबसे पहले एक होम पेज खुलता है जैसे for example अगर हम एक वेबसाइट सर्च करना चाहें Google.com तो यह Google.com का होम पेज है जो हमारे सबसाया लए असके बाद हम यहां पर कुछ भी जो सथ कर सकते हैं वहं सप्हां बर चले जाएंगे किसी और सब पीच पर यह है इसका हॉम पेज अब होम पेज कैसे बेक करता है जब भी सरवर जो है हमारे पर अब्राउजर पर रेंडर कर रह होता है फाई पेज को वह टेक और फिर उस फाइल को by default वो आपका homepage बना देता है अगर अपने index.html नाम की फाइल जो है अपनी website के अंदर नहीं create की तो आपको server को अलग से जाके बताना पड़ेगा कि ये वाली दूसरी जो फाइल है ये मेरा homepage होनी वाली है लेकिन by default ये मतलब बहुत अच्छा प्रोग्रामर्स का जो है तरीका है प्रोग्रामर्स की टिकनीक है कि हम हमेशा इंडेक्स.html के साथ शुरुआत करते हैं उसको अपने होम पेज की तरहे ट्रीट करते हुए उसके अंदर अपनी सारी इंपॉर्टन चीज़ें मेजर चीज़ें जो है वो लिख रहे होते हैं अब अपने HTML पेज को देखें तो इसके अंदर हम एक बार कर देखें और यह जैसे है आप एक्स्क्लमेशन टाइप करेंगे और यह दो आपके लिए फीचर जाएंगे इसमें से सबसे पहला एक्स्क्लमेशन कुछ यहां पे सेटिंग वाला आपका तूल आपको दिखाई दे रहा है उसके बाद एमिट अब्रिविएशन जैसा किया वैसे ही मेरे लिए एक पूरा-पूरा-फूरा-फूरा-फूर का सांपल कोड जो है वो खुल गया इस कोड को हम बॉइलर प्लेट कोड कहते हैं यानि इतना कोड तो आपको बाइड डिफॉल्ट चाहिए ही होता है अल्मोस सब केसे में जब भी आपके लिखने चलते ह सबसे पहले होगा पर यह दरावना नहीं है इस कोड को पूरी तरह मैं अनलाइज करेंगे इस किनाटमी वगेरा सब कुछ हम चान मारेंगे बस समझने वाली चीज सबसे पहले यह है कि वी एस कोड ने आपके लिए असान कर दिया कि आपको पूरा कोड खुद से न याद कर न देखना है न लिखना है हमें सिंपली जाना है इस ओप्षन पर और एमिट पर हमें क्लिक करके पूरा कपूरा हमें बॉयलर प्लेट कोड मिल रहा होगा अब यह जो फंक्शनालिटी है यह नोटपड पर अगर आप कोड लिख रहे होते तो आपको नहीं मिल रही हो थी त हम इधर नीचे जाकर गो लाइव में जा सकते हैं और हमारे लिए क्या होगा हमारा पूरा HTML पेज हमारे लिए खुल जाएगा अब अभी के लिए हमने HTML में कुछ नहीं लिखा इसलिए हमारा पेज हमें खाली लग रहा है अगर मान लीजे मैं यहां पर सैंपल के तौर पर क कुछ भी लिख दो अभी के लिए भी के लिए धन नहीं लिख रहा है क्या मतलब है सिफ देखना है कि हैं इसको कर लेती हूं सेफ और जैसे ही मैं वापस गई मेरे लिए हलोग मेरी स्क्रीन पर प्रिंटो करा गया है हलोड बाई डिफॉल्ट हो स्टेट्में तो कोई भी आ बार आपको सेव करके रिफ्रेश या दुबारा से ओपन नहीं करना पड़ेगा अपना वेब पेज आप डिरेक्ट लिखेंगे सेव करेंगे वापस से अपने वेब पेज पर जाएंगे जो खुला है और आपके लिए सारा का सारा है जो आउट पुट है वो डिस्पले हो कर अब उपर आप नोटिस कर रहे होंगे कि यह जो है सर्वर हमारा खुल गया है और एक इंडेक्स.html नाम की फाइल जो है खुली है अब फॉर एक्जम्पल मैं इस फाइल का जो है नाम चेंज कर दूं इसको हम कर लेते हैं और इस फाइल को कुछ और नाम दे देते हैं इसक क्रिएट करें तो उसको नाम दे इंडेक्स.html अब यह जो बड़ा सा कोड हमें दिख रहा है इसके बारे में टेंशन ना लेते हुए सबसे बहले बात करते हैं कि HTML टाग्स क्या होते हैं HTML के अंदर एक कंटेनर होता है कंटेनर यानि जैसे हमारी किचन के अंदर कुछ डब अब बड़े कंटेनर के अंदर दालते हैं और इस कंटेनर को हम कहते हैं HTML तो HTML टाग इस a container for some content या फिर other HTML टाग यानि एक HTML टाग के अंदर एक कंटेनर के अंदर आप दूसरा कंटेनर भी डाल सकते हैं जैसे मम्मी कभी करते हैं कि किचन में जगे बचाने के लिए करते हैं बड़े के अंदर कोई चोटा डबा डाल देते हैं बड़े पतिली के अंदर चोटा पतिला उसके अंदर एक और चोटा पतिला वैसे डाल के हम किचन के अंदर स्टाग कर देते हैं कुछ इसी तरह प्रोग्रामिंग के अंदर होता है HTML में जब आप क्या करते हैं एक बड़ इनिशल चीज लिखी है, यानि ये अंगिलर ब्राकेट्स और इसके अंदर जो है P, इसका मतलब होता है पारग्राफ टैग का ओपनिंग टैग, इसको कहते हैं ओपनिंग टैग और इसको कहते हैं क्लोजिंग टैग, क्लोजिंग टैग के अंदर आपको ये स्लाश दिख रहा ह लिखेंगे पारग्राफ के अंदर हम कोई भी लाइन लिख सकते हैं जैसे इस इस पारग्राफ या फिर हेलो वर्ल्ड आइम लर्निंग टोड़े इस तरीके का कुछ कॉंटेंट होता है और जब हम इस पूरे की पूरी चीज को कंसेडर करते हैं यानि ओपनिंग टाग कॉंट इस पूरे के पूरे मेटीरियल को हम एक HTML element कहते हैं तो HTML के अंदर element क्या होता है टाग्स और उनके बीच का कॉंटेंट जैसे अगर में अगर कोड में अनलाइज करें तो एक बार क्या करते हैं लिखते हैं सेम ये स्टेटमेंट इस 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 अ पारग्राफ तो हमारे लिखा हो गया और बीच में हमने कुछ कॉंटेंट लिख दिया है इसको कर लेते हैं सेव और इसको देख लेते हैं स्क्रीन पर तो इस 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 अ पारग्राफ हमारे लिखा हुआ आ गया है अब एक और चीज आपने नोटस की होगी कि जैसे ही मैंने ये अंगिलर ब्राकेट पी और क्लोजिंग ब्राकेट टाइप किया तो मेरे लिए आटोमाटिकली जो है ओपनिंग टाग के साथ मेरा क्लोजिंग टाग भी आ गया तो इस तरीके की भी फंक्शनालिटी वीस कोड जैसे टेक्स एडिटर जो होते हैं हमें इसलिए उनको यूस करना ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है तो बार बार में क्लोजिंग टाग लिखने नहीं पड़ते हैं तो हमने समझा कि एक कंटेनर होता है जिसके अंदर कुछ में डलवाना है उसको एक टाग के अंदर लिख दें अब अपने बेसिक हमें पेज को अनलाइज करते हैं सबसे उपर हमने लिखा है डॉक टाइप है इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है इस स्टेटमेंट का मतलब है कि हम अपने ब्राउजर को बता रहे हैं कौन से ब्राउजर को यहां पर हम क्रों का इस्तमाल कर सकते हैं हो सकता है आप ब्रेव यूज कर रहे ह इस पूरे के पूरे HTML के code को लिया और उसने उसे इस web page में convert कर दिया अभी एतना सुंदर नहीं लग रहा देखने में पर दीरे सुंदर हो जाएगा इसमें अमने चोट इसी लाइन जो है वो दिखाई हुई है तो ब्राउजर का काम होता है अपने HTML कोड को रेंडर कराना हमार वेब page की form में तो doc type HTML बताता है कि जो हम document लिख रहे है इसका type क्या है इसका type है HTML और इस doc type से हमें पता चलता है कि HTML का कौन सा version हम इस्तामाल कर रहे हैं यहां पर जब हम इस तरीके से लिखते हैं तो इसका मतलब है हम HTML 5 का इस्तामाल कर रहे हैं तो version no.5 जो हम इस्तामाल कर इस document को लिखने के लिए उसके बाद second चीज हम देख रहे होते हैं हमारे लिए HTML का opening और HTML का closing tag आता है इसमें हम देखेंगे कि HTML का opening और HTML का closing tag आया है यह tag हमें बताता है कि this is the root of an HTML document जैसे HTML का जो page होता है वो पूरा को बड़ा page एक HTML element होता है और वो सबसे बड़ा element होता है अब उसके अंधर प्यार ग्राइप डालें कहीं बटन दाल दें कहीं आपको heading यह सारे सब elements है यानि बढ़ा जो हमारा पूरा को पूरा पूरा page होता है वो खुद में हमारे पास है head tag और एक body tag अब head क्या करता है head वो चीजें बताता है हमारे html document के लिए जो हमें web page पर display नहीं करनी जो बस हमारे code को पता होनी चाहिए और body tag बताता है वो चीजें जो actually हमारे page पर display होती है जिसे head के अंदर हमारे पास कुछ meta information होती है meta information यानि data about data वो information जो useful है पर हमें अपने page के उपर उसको display नहीं गराना जिसे हमने यहाँ पे name viewport लिगा हो है content device लिए यह viewport वाली जो चीज है यह basically बताती है कि आपकी जो website है वो responsive होनी चाहिए यानि अलग-अलग devices जिनकी हमने बात की थी अभी आपकी जो website है वो iPad Air पर भी अच्छी दिखे आपकी जो website है वो हमारे Pixel 5 पर भी अच्छी दिखे हमारी जो website है वो हमारे Samsung Galaxy पे भी अच्छी दिखे मतलब कहीं पे पिक्सल फटवट ना रहे हो कहीं पे component जो है वो बहुत बढ़ा ना हो रहा हो वैसी चीजी ना हो रही हूं इसलिए उस तरीके से हमें website को आपको डिजाइन करना पड़ता है कि छोटी स्क्रीन पे अच्छी दिखे और बड़ी स्क्रीन पे भी आज कर लोग जो है बहुत जादा अपने फोन पे फोन के हिसाब से website काफी जादा दिजाइन होती है लाप टॉप के साफ से ड़ाइन होती है तो उस तरीके से आपको देखना पड़ता है कि आप अलग लग डिवाइसे के लिए अच्छे से website डिजाइन कर रहे है इस चीज को हम responsiveness कहते है कि हमारी website responsive कितनी है कितना अच्छा response देती है जैसे हम screen का सीख साइज कर देते हैं एडिए बददीद देटे सिर देख सुद्ध कांच यह रहा हो के ताइटल झे सके हैं, मां फिर्स्ट पज़ु right यह ताइचल भी खुद में एक टाइचे जिसके अनधर टाइचल हम लिखे हैं उसके बाद आजाती है हमारी बॉडी हम इस विडियो थी अनर बोडी के अनर के अन्धर के सारी टाइच को डिसक्स कर रहे होंगे बोडी ताइच के अनधर वो सारी चीज यह अन्हीं है जो डिस्प्ले हुआ तो जो चीज हमें डिस्प्ले कराने ये वेब पेज के ऊपर उसको लिख देंगे अपने बॉडी टाग के अंदर तो ये कुछ फॉर्माट रहता है किसी भी basic HTML पेज को लिखने का जब भी हम शुरुआत करेंगे ये सारी चीजे हमें लिखनी चाहिए अब सब्सक्राइन में से कुछ-कुछ ऐसी चीज है जिनको आप भटा देंगे तो भी आपका कोड चल जाएगा पर वो एक optimum कोड नहीं होगा उस तरीके से कोड लिखना कहीं भी अडवाइजबल नहीं हो था अगर आपको प्रोफेशनली अच्छा करना है बहुत अच्छे प्र प्लस यह सारे के सारे नोट्स नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे तो फिर कुछ ऐसे याद अच्छ करने की जुरूत नहीं है प्राक्टिस के साथ साथ चीजें जो है अपने दमाग में आटमाटिकली बैठती जाएंगी कुछ भी कहीं भी आप कभी भी खोल कर देख सकते हैं अब विजुल स्टुडियो कोड का एक और चुटा साथ होता है कि किसी भी चीज के बारे में मतलब इस डॉक्यमें में कुछ भी लिखा है उसके बारे में आपको और जानकारी चाहिए तो आप सिंपली क्या कर सकते है वहां पर जाकर अब जाएगी अब जाएगी MDN क्या है मौजिला की तरफ से एक डेवलपर गाईड है पूरा का पूरा समें डॉक्मेंटेशन है स्टीमल का सीएस का बाकी चीजों का तो यहां पर जैसे हमने हैड पर क्लिक किया तो दॉक्यमेंट मेटाडेटा हैडर एलमेंट यह सारी एक् जैसे इसननने बतादिया कि कौन-कौन से ब्रॉजर में हैड जो हम लिख सकते हैं कौन-कौन से वर्जिंस के लिए एप लिए जा सकते हैं ब्राउजर कंपैपिलिटी बता दी तो उसके यूजजिज और तो यूजजेस पाफ शारी सारी चीजें अपको मिल जाएगी तो सा अपसे पहला पॉइंट है कि HTML tag is parent of head and body tag, अब यहां पर हमने एक head tag देखा और एक body tag देखा, यह body वाला पार्ट है, head और body, इन दोनों जो tags है, उनका parent जो tag होता है, वो हमारा HTML tag होता है, तो by default, head or body जो tag है, वो हमारी HTML tag के children हो जाते हैं, और एक दूसरे के sibling हो जाते हैं, और ए HTML elements have opening and closing tags with content in between, most of हमारे HTML documents होते हैं, जैसे हम paragraph की बात कर लें, तो उसके अंदर हमारे पास कुछ content होता है, और एक opening tag होता है, closing tag होता है, ऐसे भी tags exist करते हैं, जिसमें opening, closing अलग अलग नहीं होता, सिफ एक single चीज आपको लिखना होता है, जैसे नेक्स लाइन के लिए हम एक ब tag का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, और यह पूरा का पूरा बीर जो है, ब्रेक लाइन टाग यह इतना ही लिखा जाता है, इसके अंदर ना opening होती है और closing होती होती है, बस इतना ही होता है, नेक्स है, सम टागs have no content in between, जैसे हमारा बीर टाग हो गया, जैसे हमारा बीर टाग हो इसमें हम सबसे पहले करेंगे view page source, तो क्या हुआ, वो सारा का सारा code जो हमने फाइल में लिखा हुआ था, वो सारे यहां पर लिख कर आ गया, यह वाला जो पार्ट है, इसको अभी के लिए इग्नोर करना है, क्योंकि यह सारा पार्ट यह नीचे आप जो script tag के साथ पार्ट देख रहे होंगे, यह सारा हमारे live server ने हमारे लिए create किया है, तो इसको नहीं देखना, अभी देखना है सिर्फ अपने इतने HTML वाले पार्ट को, तो इसको हमने फाइल के अंदर लिखा था, और यही same code हमारे लिए view page source से खुल गया, तो इसमें हम को changes चाहें, तो यहां पर एडिशनल चीजें आड़ सकते हैं, जिसे यहां पर एपर हम एक और पारग्राफ दाल सकते हैं, new paragraph और इसमें हम अगर इसको कर लें, save, तो इस new paragraph यहां पर आगया, तो इस तरीके से हम पर ब्राउजर पर जाके अपना पूरा HTML जो ले आउट है, content है, उसको चेंज कर सकते ह जो यहां पर चेंज नहीं लेकर आएगा, मतलब अच्छल कोड में चेंज नहीं होगा, पर अमारे ब्राउजर पर हो जाएगा, जैसे गूगल का नाम मान लीजे, आज गूगल का नाम पसंद नहीं आरा, गूगल का नाम चेंज करके हम कुछ और करना चाते हैं, और यह वाला कुछ ऐसा पार्ट लिखना होता है, जो हम नहीं चाहते हैं, कि हमारे कोड का पार्ट बने, जिसे इंगलिश में कोई लाइन लिखनी है, कि इस तरीके की चीज हम अगर लिखेंगे, तो यह जो है, इसको सेव करने के बाद, हम अपने पेज पर जाते हैं, तो इस इस हमारे लिए हमारी स्क्रीन पर आ गया है, पर हम नहीं चाहते थे कि हमारी स्क्रीन पर रहा है, हम चाहते थे बस हमारे कोड में, अगर कोई और बंदा हमारा कोड बढ रहा है, मेरा कोई दोस्त बढ रहा है, या कोई और प्रोजेक का पार्ट नर बढ रहा है, तो सिर्फ उस हिस्सा होता है हमारी file का जो code में नहीं आता ये normal हिंदी में हम इसको लाते हैं और इसको लिखने का फॉर्माट रहता है कि आप लिखेंगे एक angular bracket उसके बाद हमारा exclamation mark and hyphen hyphen और बाद में लिखेंगे hyphen hyphen and closing angular bracket तो इसके अंदर आप जो भी पार्ट लिख देंगे यह सारा जो green से आ रहा है यह सारा का सारा एक comment है यानि यह वाला part अगर इसको save कर दें तो अब हमारी website के उपर अब हमारे web page के उपर यह सारा part हमें नहीं दिखेगा तो इस तरीके का कुछ फॉर्माट रहता है हमारे comments को हमारे code में लिखने का जैसे उपर अगर लिखना चाहें this is my first html code इसको कर लेते हैं save और इसको ने रिफ्रेश किया तो वो line हमारे डिस्पले नहीं हुई क्योंकि वो ब्राउजर के लिए नहीं थी वो line सिर्फ उन developers के लिए है जो हमारा code पढ रहे है या in fact हमारे लिए कभी-कभी projects के अंदर या companies के अंदर जाकर बहुत सारा code लिख लेते हैं उस code में चीजें कंफ्यूजिंग हो जाते कि यह वाला part किस ले था यह वाला यह वाला element कहां पर है वो वाली चीजें और कोई और भी आपका code पर आकर same code पर आप काम करें तो confusion से बचने के लिए हम बहुत बार comments लिखने हैं ताकि फाइदा हो हमें पढने में code को तो comments हमारे code का वो part होते हैं जो parse नहीं हमारा browser उसको render नहीं करता next बात करेंगे कि HTML is not case sensitive यानि कुछ कुछ programming languages होती हैं जैसे आप C का example ले लें C++ का ले लें Python का ले जावा का ले लें यह सारी programming languages है यह case sensitive है इसके अंदर capital A और small a अलग-अलग माना जाता है पर HTML के अंदर capital A और small a सेम होता है जिसे अगर हमने यह tag लिखा हुआ है head इसके अंदर हम इसको capital H E A D भी कर दें तो भी हमारे code में कोई error नहीं आएगा अगर हम यहां पर paragraph लिखना चाहें और हम इसको लिखने capital P तो यह भी एक valid tag है और small P वाला टाग और capital P वाला टाग दोनों की value जो है बिल्कुल सेम मानी जाएगी तो अपने tags को अगर हम capital में लिखते हैं तो कोई डिफरेंस नहीं आता हमारे code पर क्योंकि HTML is not case sensitive अब हमने क्या कर लिया है बहुत सारा HTML के साथ बेसिक बेसि है उसको समझ लिया है अपने code को HTML code को actually run करके कैसे देखना है ब्राउजर के ऊपर किसी और का code या अपना ही code analyze कैसे करना है ब्राउजर के ऊपर ही edit कैसे कर सकते हैं अपने inspect को खोल कर हमने यह सिख लिया page source हमें पूरा-पूरा HTML code देखे जाता है किसी भी website को जिसको जाकर हम अपने लिए personalized भी कर सकते हैं तो बहुत सारी चीजें सीखी है अब हमें क्या करना है इन सारी की सारी चीजों को सीखते हुए एक basic से अपने project की शुरुआत करनी है यह project होने वाला है portfolio project इसके अंदर हम क्या करेंगे सबसे पहले अपनी एक index.html वाली file हम create करेंगे सबसे पह उसमें बस hello world हमें print करना है या से portfolio प्रेंट करना है अभी के लिए कुछ extra चीजें नहीं करनी इतना part हमें कर लेना है अपने project 1